बड़ी खबर रूस से जुड़ी हुई आई है, वो अपने व्यूअर्स के सामने रख देता हूं। रूस ने स्मार्ट बम से यूक्रेन पर विध्वंसक प्रहार बोला है। स्मार्ट बम 500 किलो के स्मार्ट बम ने यूक्रेन में आग बरसा दी है। रूस के हमले में यूक्रेन का क्रेमेन्या सैन्य बेस तबाह हो गया है। यूक्रेन का क्रेमेन्या सैन्य बेस रूस के हमले में कुछ इस कदर तबाह हो गया 500 किलो के स्मार्ट बम के अटैक से। तो ये क्या संकेत 30 अप्रैल के मिलने शुरू हो गए हैं? क्या ये 30 अप्रैल का ट्रेलर है जो दिख रहा है? जल्दी से आइए बिग वॉल पर इस बारे में बात करते हैं। क्या है ये स्मार्ट बॉम्ब, इसने क्या किया है? युद्ध का क्या दूसरा राउंड शुरू हो रहा है? बिग वॉल पर दिखाते हैं यहां पर पीसीआर। क्या है ये स्मार्ट बॉम्ब, कैसे ये स्मार्ट बॉम्ब इस 30 अप्रैल का ट्रेलर दिख रहा है? युद्ध का दूसरा राउंड, रूस का ट्रेलर। यूक्रेन पर स्मार्ट बॉम्ब से हमला किया गया है और उस स्मार्ट बॉम्ब में बहुत नुकसान पहुंचा है यूक्रेन को। क्रेमेनिया में यह अटैक हुआ है, लेकिन ये देखिए 500 किलो के स्मार्ट बम के प्रहार के बाद कैसी तस्वीरें आई हैं। यूक्रेन की सेना का सैन्य बेस तबाह कर दिया यहां पर इस स्मार्ट बॉम्ब ने। यहां पर देखिए, आपको जूम करके दिखाते हैं। ये देखिए यूक्रेन की सेना का सैन्य बेस किस तरह से स्मार्ट बॉम्ब ने अटैक किया और ये स्मार्ट बॉम्ब के अटैक की तस्वीरें, कितना विध्वंसकारी ये धुआं यहां पर दिखता है। सवाल यह है कि इससे फिर क्या हुआ, इससे क्या असर होता है, स्मार्ट बॉम्ब से रूस क्या संदेश दे रहा है? 30 अप्रैल से पहले रूस की ताकत का एहसास दिलाना कहीं ना कहीं यहां पर रूस का, या कह सकते हैं पुतिन का सबसे बड़ा अंदेशा दिखता है। यूक्रेन में तबाही मचाने के लिए पूरी तरह तैयार वो दिख रहे हैं। रूस पर हमला किया तो करारा जवाब मिलेगा, पश्चिम के हथियारों से रूस डरेगा नहीं, ये बात कहीं ना कहीं पुतिन मैसेज दे रहे हैं। लेकिन स्मार्ट बम होता क्या है, जल्दी से आपको वो स्मार्ट बम दिखाते हैं और फिर अपने डिफेंस एक्सपर्ट के पास जाएंगे और उनसे पूछेंगे कि वो इस हमले को कैसे डिकोड करते हैं। देखिए ये आ गया आपके सामने स्मार्ट बॉम्ब। ये मिसाइल नुमा एक स्मार्ट बॉम्ब है जो कि 500 किलो का होता है, लंबाई 30 फीट, धमाका 5 टन। इसको ज्यादा अच्छे तरीके से कंट्रोल और गाइड किया जा सकता है अटैक के बाद, that is why इसीलिए ये स्मार्ट बॉम्ब कहलाता है। जनरल कुलकर्णी, आप इसको कैसे देखते हैं और क्या ये स्मार्ट बॉम्ब पुतिन का सबसे बड़ा हथियार माने?
गौरव, धन्यवाद। मैं कहूँगा कि जैसे जैसे स्प्रिंग आ रहा है और उसके काउंटर ऑफेंसिव को रोकने के लिए, क्योंकि यूक्रेन जो है क्योंकि इस सर्दी के बाद कोशिश करेगा कि किस प्रकार से रूस को पीछे ढकेला जाए और उसकी मदद के लिए हम पूरे नाटो कंट्रीज़ ने जिस प्रकार से मदद की है, जिस प्रकार से लेपर्ड टैंक्स दिए हैं जर्मनी ने, पोलैंड ने, और जिस प्रकार से उसको अब्राहम्स मिल रहे हैं यूएसए से, चैलेंजर्स आ रहा है, तो ये उसके अलावा <clears throat> जिस प्रकार से उनको मिसाइल्स मिल रही हैं, एयर डिफेंस का सामान आ रहा है, तो यूक्रेन जो है एक डर है, एक शक है कि पूरे पश्चिमी देश मिल करके धावा बोलने वाले हैं रूस के।
हाँ, मैं वही सवाल पूछ रहा हूं प्रोफेसर राजन कुमार, क्या आपको लगता है कि तमाम जो पिछले 2-3 दिन में डेवलपमेंट हुए हैं, इन डॉट्स को कनेक्ट करें तो ये 30 अप्रैल को वाकई जिस तरह से इस तारीख अब सामने आ गई है, यूक्रेन कुछ बड़ा करेगा, आपको उम्मीद है?
देखिए, इसमें कोई शक नहीं है कि जिस ढंग के विजिट्स हो रहे हैं, अभी आपने देखा कि नेटो के चीफ कीव में आए हुए थे, तो वो एक तरह से मोटिवेट करने की कोशिश कर रहे हैं। जब वो बोल रहे हैं कि यूक्रेन को नेटो का मेंबर होना चाहिए और होगा ये, तो एक तरह से मनोबल बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं, एक तरह से यूक्रेन की सेना को और यूक्रेन की लीडरशिप को बताने की कोशिश कर रहे हैं कि पूरा वेस्ट उनके साथ है। भले ही लोग शक करें कि कितना दिन तक वेस्ट उनके साथ रहेगा, यह कहना मुश्किल है, लेकिन इसमें कोई शक नहीं कि अभी वो एक काउंटर ऑफेंसिव की तैयारी कर रहे हैं। मेरे हिसाब से वो एक तरह से अंतिम काउंटर ऑफेंसिव होगा, जिसके बाद से अगर यूक्रेन जीतता है तो, अगर पुश कर पाता है, जो कि मुश्किल है।
मतलब ये करो या मरो का सवाल है यूक्रेन के लिए, और यूक्रेन कहीं ना कहीं उसी
बिल्कुल बिल्कुल।